नमस्कार दोस्तों कल टी टूंटी वर्ड कप में भारत की करारी हार हो गई है और भारत के करारी हार के बाद जहां एक तरफ लोगों का गुस्टा फूर पड़ा है मोधी, बेटे, साह और अक्षय कुमार पर तो वहीं दूसरी तरफ एक वीडियो जो एक तस्वीर जो है काफी ट्रेंड करा जिसमें बिराट कोली जो है वो खास करके बिराट कोली और पाकिस्तान की जो कर्केटर थे चाहे वो बावाराजम हो और या फिर जो इन्हों ने एक और बड़े प्माने पर रंच दोनों ने बनाये थे उनको जो है कहीं ने कहीं एक तरीके से एक साथ विराट कोली कोले कर गुशा फोर पड़ा है कि पाकिस्तान के खिलारियों के साथ, वो मिल जूल रहे हैं तो दूसरी तरफ कुछ लोग इसे एक अच्छा मूमेंट भी बता रहे हैं बेरहाल सोसल मीडिया है सोसल मीडिया में लोगों का कहना है आप इसे कैसे देखते हैं कमेंट के मादधम से सुझाओ दें लेकिन कल जो सरमनाक हार हुई है दोस्तों इसके पीछे की तीन बड़ी वज़य क्या है आप कमेंट के मादधम से पने सुझाओ दें लेकिन हार के बाद भारत और पाकिस्तान की जो एकता की मिसाल थे वो बिराट कोली ने जरूर पेस किया है और हार के बाद बिराट कोली ने जरूर पेस किया है और हार के बाद बिराट कोली ने जरूर पेस किया है कि मोधी भक्तों को ये लग रहा था कि तेजी के साथ हम जीतेंगे तो वो जीत नहीं पाए दूसरी तरफ टीम इंडिया देश को ये जटका देने के बाद दूसरा जटका ये दे गए जब पाकिस्तान के क्रिकेटरों को गले लगा दिया यानि दूसरा जटका ये लग गया कि अब पाकिस्तान के क्रिकेटरों को गले कैसे लगा लिया तो ये जटके पर जटका विराट कोली निकल दिया हलाकि विराट कोली पर भी लोगों का गुस्सा फूट पड़ा है तो ये दूसरी तरफ मोधी साह एंड कमपनी पर भी लोगों का गुस्सा फूट पड़ा है क्योंकि मैनेजमेंट ठीक ना होने की वज़ा से लोग अब ये पूछ रहे हैं क्या खिर हो क्या रहा है तो इस बीच आपको बता देए ट्वीटर पे तेजी के साथ सोसल मेडिया में वारल हो रही है तस्बीरे और ये तस्बीर आप देखी किस तरीके से इस तस्बीर ये सोसल मेडिया में तेजी के साथ वारल हो रहा जब गले लगाया विराट कोहली ने बाबा राजम और रिजवान को तो वो सोशल मेडिया में तेजी से वारल हो गया तो दोस्तों आप कमेंट के माधिन सुपने सुझाओ देना ना भूले इन तस्बीरों को मूदी भक्त जो है इसे इस तस्बीर पर सवाल खड़े कर रहे हैं कि विराट कोहली ने गले क्यों लगाया तो अब आप कमेंट के माधिन सुझाओ देना